दोस्तों, आपने thin client के थ्योरेटिकल वीडियो मेरे काफ़ी देखे हैं। इस वीडियो में मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताऊंगा कि कैसे thin client को आप सेटअप कर सकते हैं। अगर आपको thin client setup करना है तो ये वीडियो अगर आप पूरा देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा किस तरह से आप thin client को सेटअप कर सकते हैं। मैं ncomputing का thin client यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ। ncomputing के जो 5 thin client है उनको कैसे आप सेटअप करके जो 5 के जो हम 6 कंप्यूटर, 5 से हम 6 कंप्यूटर चला सकते हैं। एक तो मेन सर्वर कंप्यूटर हो गया और 5 और जो अलग हम परचेस करेंगे वो हो गए, तो 6 कंप्यूटर हम यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर एक कंप्यूटर से, यानी कि एक कंप्यूटर से 6 कंप्यूटर हम चला सकते हैं। एक कंप्यूटर की कॉस्ट में 6 कंप्यूटर हम चला सकते हैं। यही होता है यहाँ पर thin client का असली मतलब। तो आज हम उनको सेटअप करना सीखेंगे, कैसे आप सेटअप कर सकते हैं और कैसे आप यूज़ में ला सकते हैं। तो प्रैक्टिकल करते हैं हम, चलिए देखते हैं प्रैक्टिकल में क्या क्या हमको यहाँ पर करना पड़ता है और क्या क्या कैसे यूज़र बनते हैं, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ आफ्टर this intro. Video शुरू करने से पहले आपको बता दें कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए।
अब दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये है हमारा मेन CPU, यानी कि ये सिस्टम है हमारा जिसमें ncomputing हम इंस्टॉल करेंगे, thin client इंस्टॉल करेंगे। और बाकी जो ये देख पा रहे हैं आप, ये सिर्फ मॉनिटर है और पीछे आप जैसे कि देख पा रहे हैं ये ncomputing के डिवाइस है जिसको हमने जो मेन CPU है उससे कनेक्ट किया हुआ है। तो ऐसे 4 और हैं, 5 और हैं एक्चुअली में। तो इसमें हम जो है सारे एक दूसरे से ये कनेक्टेड होंगे और ये सारे हम कनेक्ट करके इनको चलाएंगे। और ये जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये है हमारा ncomputing का डिवाइस। अब इसको मैं थोड़ा डिटेल में एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये डिवाइस आता है ncomputing का, जिसको हम बोलते हैं thin client बोलते हैं एक तरह से। तो ये thin client डिवाइस है जो कि ncomputing का है। अब यहाँ पे आपको लैन पोर्ट मिलता है, VGA port मिलता है, ये माउस और कीबोर्ड के लिए पोर्ट मिलता है। अब ये देखिए यहाँ पे आपको LED notification light मिलेगी, जो आपका उससे पता चलेगा कि आपका ये जो कंप्यूटर है, ये जो thin client है, ये चालू है। अब ये CPU में आपको एक कार्ड लगानी पड़ेगी जिसको हम लेन कार्ड भी बोल सकते हैं बेसिकली, बट ये thin client कार्ड होती है जिसमें 5 पोर्ट रहते हैं, यानी कि 5 लेन पोर्ट रहते हैं, जिससे आप 5 thin client यानी कि 5 CPU और चला सकते हैं। तो ये एक साइड जो होता है लेन का वो यहाँ पर लगता है और जो दूसरा साइड होता है जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैंने 2 अभी लगाए हैं, मैं पाँचों लगाऊंगा इसमें। तो ये जो है यहाँ पर आप इस कार्ड में ही लगाएंगे, इसी से आपको कनेक्शन मिलता है। और ये जो दूसरा साइड है ये लगेगा हमारे thin client डिवाइस में। तो ये सब इतना सा सेटअप है इसका, बस यहाँ पे आना है। इसको इतना करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आना है और सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, कुछ भी करने से पहले, इंस्टॉल करने से पहले, सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने से पहले आपको यूज़र क्रिएट करने पड़ेंगे। यूज़र क्रिएट करने के लिए आपको कंप्यूटर पे जाना है, स्टार्ट में जाना है, कंप्यूटर पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैनेज पे क्लिक करेंगे। मैनेज पे क्लिक करेंगे तो एक तरह से विंडो खुलेगी आपके पास कंप्यूटर मैनेजमेंट की। यहाँ पे आपको जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर लोकल यूज़र एंड ग्रुप्स दिखाई देगा। तो यूज़र पे आपको जाना है, यूज़र में आपको यूज़र क्रिएट करने पड़ेंगे बेसिकली। तो यहाँ पे ऑलरेडी यूज़र होंगे जो आपने क्रिएट किए होंगे। एक तो एडमिनिस्ट्रेटर होता है, एडमिन जो होता है नॉर्मली वो होता है, और जो होप मैंने क्रिएट किया था, और गेस्ट तो रहता ही है, तो एडमिनिस्ट्रेटर तो रहता ही है। इसको आपको क्या करना है, सबसे पहले जाके इसमें राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देंगे बहुत सारे। तो राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये जो अकाउंट है इस पे देखेंगे आप, प्रॉपर्टी में जाएंगे तो ये अकाउंट जो है वो ये डिसेबल रहता है ताकि ये शो नहीं होता है। तो इसको क्या करना है, अनेबल करना है और यूज़र can not change password पे क्लिक करना है और अप्लाई ओके करना है। ऐसा करने के बाद आपको इसके पासवर्ड चेंज करना है तो ठीक, अगर आपको याद है तो कोई दिक्कत नहीं, पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे पासवर्ड चेंज करूँगा और यहाँ पे पासवर्ड डालूंगा 123123 डालूंगा और पासवर्ड चेंज कर दूंगा इसके। उसके बाद आपको क्या करना है, और यूज़र क्रिएट करने हैं। जो जितनी भी आपके thin client है उतने आपको यूज़र क्रिएट करने पड़ेंगे। फॉर एग्जांपल 5 है तो 5 क्रिएट करने पड़ेंगे, 4 है तो 4 क्रिएट करने पड़ेंगे, 10 है तो 10 क्रिएट करने पड़ेंगे। तो क्रिएट कैसे करना है, राइट क्लिक करेंगे और न्यू यूज़र पे क्लिक करेंगे। यूज़र नेम डालना है जो भी आपको डालना है। मैं यहाँ पे डालूंगा होप 1 और फुल नेम में भी होप 1 डाल दूंगा और डिस्क्रिप्शन में जो आपको लिखना है उस हिसाब से आप लिख सकते हैं। यहाँ पे कोई ऐसा नहीं है कि ज़रूरी वो लिखना है। पासवर्ड जो आपको देना है वो डाल सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर मैं can not change password पे क्लिक कर दूंगा, पासवर्ड नेवर एक्सपायर पे क्लिक कर दूंगा, ये आप ध्यान रखिए और क्रिएट कर दीजिए। इसी तरह से जितने भी आपको यूज़र क्रिएट करना है वो कर सकते हैं। जैसे कि मैंने कर दिए यहाँ पे 4 यूज़र और क्रिएट कर दिए हैं और 5 हमारा हो गया कंप्लीट, टोटल 5 हो गए हैं और एक एडमिन है तो 6 हो गए हैं टोटल। तो इस तरह से आप सारे यूज़र क्रिएट कर लीजिए। ये यूज़र आपको क्रिएट करना है। उसके बाद हमको इसको रिमोट एक्सेस में देना है, तो आपको जाना पड़ेगा ग्रुप में। ग्रुप में जाने के बाद यहाँ पे क्या करना है, आपको रिमोट डेस्कटॉप पे जाना है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं रिमोट डेस्कटॉप यूज़र, इस पर क्लिक करना है और इसमें ऐड करना है उन सारे यूज़र को। तो ऐड पे क्लिक करेंगे और एडवांस में जाएंगे। एडवांस में जाएंगे तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और फाइंड now पे क्लिक करेंगे। जैसे कि सारे यूज़र हमने क्रिएट किए हैं वो फाइंड करें और फाइंड करके उन सारे यूज़र को सिलेक्ट कर लीजिएगा जो आपने क्रिएट किए हैं उनको सिलेक्ट करना है और ओके करना है। जैसे आप ओके करेंगे तो सारे जो यूज़र है वो यहाँ पे शो होने लग जाएंगे और ओके करेंगे एंड then apply okay करके इसको सेव कर लेंगे। अप्लाई ओके करिए, सेव हो गया, that's it, और कुछ भी नहीं करना है आपको। आप स्विच कीजिए, जो यहाँ पे सारे आपको यूज़र जो आपने क्रिएट किए हैं वो दिखने लग जाएंगे यहाँ पर आपको। अब आपको क्या करना है, एडमिन में लॉगिन करना है। एडमिन में लॉगिन करेंगे हम पासवर्ड डाल के यहाँ पर, और ये जो मेन एडमिन है इसी से हमारा सॉफ्टवेयर जो है वो इंस्टॉल होगा। जो आपको सीडी मिली थी thin client के साथ उसमें ये सॉफ्टवेयर होता है। ये सॉफ्टवेयर को आपको इसमें एक सीडी होगी, इस तरह से ये सीडी इंस्टॉल, इस पर क्लिक करना है और ब्राउज से सीडी पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, 64 बिट इंस्टॉल करना है आपको या 32 बिट इंस्टॉल करना है। तो ये आपके सिस्टम पे डिपेंड करेगा, जो मेन CPU है आपका वो कौन सा है, 32 बिट है या 64 बिट है। ये चेक करने के लिए आपको क्या करना है, स्टार्ट में जाना है, कंप्यूटर पे राइट क्लिक करना है, प्रॉपर्टीज़ में जाना है। जैसे आप प्रॉपर्टी में जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा, ये देखिए ये हमारा सिस्टम टाइप क्या है, 64 बिट है। अगर यहाँ पे आपका 32 बिट है तो x86 select करिएगा और 64 बिट है तो x64 select करिएगा। x64 पे डबल क्लिक करेंगे तो इस तरह का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा, ये इंस्टॉल होने लग जाएगा।
नेक्स्ट पे क्लिक करना है और इस पर एग्री करके नेक्स्ट पे क्लिक करना है, इसको एक और बार एग्री करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जो डिस्प्ले का साइज़ है वो सिलेक्ट करना है। जो नॉर्मली जो बेसिक रहता है वो आपको सारे टास्क करने हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट करना है, कुछ भी नहीं करना है, बाय डिफ़ॉल्ट सब रहता है। जैसे नेक्स्ट करेंगे ये इस तरह से सारा जो प्रोसेसिंग है सॉफ्टवेयर इंस्टॉल का वो स्टार्ट हो जाएगा, होने लग जाएगा। अब ये पूछेगा कि आपको वीडियो चाहिए क्या, उसमें वीडियो गेम्स वगैरह साउंड वगैरह चाहिए क्या, तो हमको इसको इंस्टॉल करना है, हमको साउंड चाहिए तो इसको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे एक फॉर्म पूछेगा, ये फॉर्म पूरा फिल कर दीजिएगा। कंपनी का नाम नहीं है तो कोई भी आपका जो इंस्टीट्यूट है, जो शॉप है, वो नाम भी डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है। और ये सारी डिटेल तो आपके पास होगी। उस पर क्लिक करके नेक्स्ट करके ये आपका जो इंस्टॉलेशन है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। और डन पे क्लिक करिए, क्लोज पे क्लिक करिए और सिस्टम को एक बार रीस्टार्ट कर लीजिएगा। रीस्टार्ट करने के बाद आपको यहाँ पर फिर से जो है आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जैसे आप सारे ncomputing में देखेंगे अगर लॉगिन होंगे तो सारे ncomputing में आपको इस तरह से यहाँ पर सभी यूज़र दिखाई देने लग जाएंगे। अब यहाँ पर आपको डिसाइड करना है कि कौन से सिस्टम में आपको कौन सा यूज़र लॉगिन करना है। जैसे होप 4 में अगर आप चाहते हैं तो होप 4 जो हमने यूज़र क्रिएट किया था वो लॉगिन कर सकते हैं। पासवर्ड जो आपने डाला था वो पासवर्ड आप डाल सकते हैं और उसको यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं। फर्स्ट टाइम अगर आप लॉगिन करेंगे, जैसे कि यहाँ पे मैं पासवर्ड डाल देता हूँ और फर्स्ट टाइम आप लॉगिन करेंगे तो ये इस तरह के कुछ आपको प्रिपेयरिंग your desktop दिखाई देगा। ये हर बार नहीं दिखाई देगा, ये फिर सिर्फ फर्स्ट टाइम दिखाई देगा। तो ये इस तरह से आप जो है पूरा कॉन्फ़िगर कर सकते हैं आपके thin client को। अगर आपको ये thin client लेना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, वहाँ से जाके आप ये thin client परचेस कर सकते हैं। सभी यूज़र में अलग अलग आप काम कर सकते हैं सभी यूज़र में, और कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको।
तो दोस्तों इस तरह से आप thin client जो है वो सेट कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने ncomputing का बताया है, इसके अलावा आप कोई सा भी इसी तरह से सेटअप कर सकते हैं। यानी कि ncomputing के अलावा अगर आप कोई लेते हैं तो सेम यही प्रोसेस है, इसी तरह से फॉलो करना है। फिर चाहे आप 3 वाला लें, 2 वाला लें या सिंगल ही लें। अगर आप सिंगल लेंगे तो 2 कंप्यूटर चलेंगे, अगर आप 3 वाला लेंगे तो 4 चलेंगे, 5 वाला लेंगे तो 6 चलेंगे। इस तरह से आप ले सकते हैं। यहाँ पर 10 लेंगे तो 11 चलेंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पर ले सकते हैं। अब काफ़ी सारे आपके अलग अलग क्वेश्चंस भी आते हैं तो उनका मैं ज़रूर से वेट करूँगा। अगर आप कोई क्वेश्चन पूछते हैं इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैं वेट करूँगा, उसका रिप्लाई जरूर करूँगा। आप क्वेश्चन पूछिए मुझसे, कोई भी डाउट आता है, कोई भी दिक्कत आती है, आप कमेंट करिए, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूँगा और आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूँगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो जरूर से इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो, क्योंकि रोजाना मैं आपके लिए टेक वीडियोस लेके आते रहता हूँ और साथ ही साथ कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग अपडेट जो आपको जानना जरूरी होती है वो भी मैं आपको देता रहता हूँ इस चैनल पे। That's all for this time, thanks for watching.